आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक सत्य घटना जिसको सुनकर आपका दिल बहुत तकलीफ़ होगी, आपके दिल में दिल को मतलब झंझोर देने वाली ये सत्य घटना है कि ऐसे भी कोई laddu gopal के साथ कर सकता है। बहुत ही दर्द भरी मर्म स्पर्शी सत्य घटना है। और एक बात और मैं कहना चाहूँगी आप लोगों से कि अगर वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए, उसको करने में आपका कुछ भी नहीं जाता। और अगर अच्छे नहीं लगते तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर चैनल में न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्वाइन बटन लगी हुई है उसमें। और है तो चलिए शुरू करते हैं ये सत्य घटना।
ये सत्य घटना मेरे साथ शेयर की है दिल्ली से ही नीतू जी। और नीतू जी ये बताते बताते बहुत दुखी हो जाती हैं, ये सत्य घटना बताती हैं, कहती हैं कि जितना प्यार मैं laddu gopal से करती हूँ शायद उससे कहीं ज़्यादा मेरा laddu gopal भी मेरे से करता है। नहीं तो आज ये जो दिख रहा है ना वो कभी दिखता नहीं मेरे साथ। तो वो बताती हैं, कहती हैं कि हमारी और मनप्रीत की जो शादी है ना बड़ी मुश्किल से हुई थी। तो फिर मैंने पूछा कि क्या हुआ था, सब कुछ मैंने पूछा। तो फिर वो बताती हैं कि मैं और मनप्रीत कॉलेज में साथ में पढ़ते थे, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। दोस्त से कब प्यार हो, मतलब दोस्ती से कब प्यार हो गया हमें पता भी नहीं चला। फिर हमने एक बार लास्ट में अब ये सोचा कि अब हम शादी कर, कर लेते हैं, लेकिन शादी कैसे करें। अब मैंने घर वालों से पूछा, क्योंकि मैं एक ब्राह्मण परिवार से आती हूँ, तो मैंने पूछा घर वालों से कि मतलब मन, मनप्रीत को मैंने मिलाया भी घर में सबको। जब सबको पता चला कि ये जो नीतू है ये इससे शादी करना चाहती है, लेकिन मनप्रीत तो पंजाबी था, अब घर वाले कोई शादी करने को तैयार ही नहीं, खासकर पापा जी। पापा तो साफ मना कर दिए, ये तो बहुत ज़्यादा ब्राह्मणवादी थे, ये तो तैयार ही नहीं थे। ये चाहते थे कि किसी ब्राह्मण लड़के से ही शादी हो, लेकिन हमारा और मनप्रीत का जो प्रेम था, जो प्यार था, वो तो इतना ज़्यादा था कि हम दोनों एक दूसरे के बिना रह ही नहीं सकते थे। इतना अटूट प्यार था हमारा। और सच में मनप्रीत ना जो है, और मुझे आज भी इस बात का मतलब प्राउड फील होता है कि मैंने जो डिसीज़न लिया सही लिया, मैंने कोई गलती नहीं की। नहीं तो अगर मैं पापा के कहने पे ना भी करती तो क्या पता आज मेरी शादी कहाँ होती और मैं सुखी रह भी पाती कि नहीं रह पाती, क्या पता। मनप्रीत जैसे पहले से था आज भी वो वैसे ही है। उसमें कहते हैं ना कि शादी के बाद लड़के बदल जाते हैं, उनमें चेंज आ जाता है, लेकिन मेरा जो मनप्रीत है वो जैसा पहले था, जैसे दोस्ती का रिश्ता पहले था, आज भी वो वैसे ही है। जितना प्यार हमारा पहले था आज भी, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा, इतना प्यारा है हमारा रिश्ता। लेकिन अब बहुत मुश्किल आई, मुश्किल ऐसे आई कि बहुत मैंने मनाने की कोशिश की घर वालों को, माने नहीं, सबने मना कर दिया। मम्मी तो कैसे भी करके, बहनें तो होती ही हैं हमेशा बहनों के पक्ष में, बहनें भी मान गई थी कि हाँ कोई नहीं। और मैंने मम्मी को भी समझाया कि माँ अगर पापा से तो बोल नहीं सकते थे, पापा के सामने तो खड़े होने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि हमारे पापा जो हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। एक बार अगर जो उन्होंने बोल दिया मतलब बोल दिया, पत्थर की लकीर हो जाती है उनकी बोली हुई हर बात। और माँ भी मेरे पापा से बहुत डरती हैं, उनके सामने कभी कोई मतलब वो कोई बात ऐसे रख नहीं पाती। अगर जो पापा ने बोल दिया वही पूरे घर के लोग मान मानते हैं, नहीं तो फिर पता नहीं क्या, मतलब पापा के सामने किसी की बोलने की हिम्मत ही नहीं होती, ऐसे हैं हमारे पापा। और वही हुआ लास्ट में, पापा ने साफ मना कर दिया, या तो तुम रिश्ता रख रखना हो तो तुम घर में रह सकती हो, अगर तुमको अगर नहीं मानना है ये बात तो तुम हमारे लिए मर चुकी हो, तुम जा सकती हो, तुमको जो करना हो, जो फैसला लेना हो तुम ले सकती हो। ऐसे कह के पापा ने एक शब्द में सारी बात कह दी, सारा रिश्ता तोड़ दिया, नाता तोड़ दिया। और पापा ने एक बात और सबके सामने बोली कि जिसको मेरे साथ संबंध रखना है वो रहे, नहीं तो वो भी नीतू के साथ जा सकता है, ऐसे बोल के और अंदर चले जाते हैं। अब माँ क्या करती, बहन क्या करती, बहन तो छोटी थी, वो कैसे मेरे साथ आती। मैंने बहुत रोई, मैं कभी पापा के सामने खड़े होके बात नहीं कर पाती थी, लेकिन उस दिन ऐसी ऐसा था मतलब कि आज तो मुझे पापा से बात करनी ही पड़ेगी, नहीं तो मैं चाहती थी कि मेरी शादी बहुत अच्छे से हो, दोनों परिवारों की मर्ज़ी से हो, मतलब जैसे हर एक लड़की का सपना होता है वैसे ही मेरा सपना था, बहुत अच्छे से शादी हो, मैं भी, मेरे भी परिवार वाले हों, उसके भी परिवार वाले हों, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, मेरे नसीब में था ही नहीं समझो। और ऐसे बताते बताते बहुत रोने लगती हैं नीतू, बहुत दुखी हो जाती है, लेकिन कहती है कि मेरे laddu gopal जो थे ना हमेशा मेरे साथ थे, क्योंकि मैंने हमेशा laddu gopal की माँ ने हमेशा साथ दिया और हमेशा यही बात बोली थी कि अपने साथ हमेशा laddu gopal को रखना। अभी से हम लोग ये पूजा नहीं कर रहे हैं, ये हम लोग जब हम लोग छोटे-छोटे थे ना तभी हमारी माँ, जब हम लोग नहा के आते थे, निकलते थे, और हमारी माँ हमारे हाथ में एक लोटा थमा देती थी जल का और कहती थी पहले जाओ तुलसी माता में जल चढ़ा के। मतलब ये संस्कार हमें दिए गए थे माँ के द्वारा बचपन से ही, और हम लोग हमेशा laddu gopal की सेवा करते थे। मम्मी बहुत पूजती थी laddu gopal को और आज भी मम्मी सेवा करती हैं और वही संस्कार हमारे भी भरे हुए हैं। और हमेशा एक बात कहती थी कि कभी भी कोई तकलीफ़ हो, कोई कष्ट हो, कुछ बोलना हो, हमेशा इनके सामने बोलो, ये हमेशा हर प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। और ऐसा हुआ भी, करते भी हैं वो। अब क्या था कि यहाँ पापा ने तो मना कर दिया था, माँ भी रोते हुए, वो भी क्या करती बेचारी, वो भी मजबूर थी, वो भी कुछ नहीं कर सकती थी पापा के फैसले के सामने। वो भी रोती हुई बहुत मनाने की कोशिश की थी मेरे को कि मैं मान जाऊँ, लेकिन मैं भी नहीं मान सकती थी क्योंकि मैं भी मनप्रीत के बिना रह नहीं सकती थी। वहाँ वो भी ऐसे ही था, वो भी नहीं रह सकता था मेरे बिना। या तो होती तो दो की मौत होती या कि फिर मैं घर से बाहर जाती, क्योंकि मनप्रीत भी बोल दिया था कि मैं तेरे बिना नहीं रह सकता और मैं भी नहीं रह सकती, शायद रह, रह पाती उसके बिना। मैंने भी सोच लिया था। तो मैंने माँ से बोला, माँ या तो मुझे अपने घर में रख लो या कि फिर मैं घर में तो रह नहीं पाऊँगी, या तो फिर उससे शादी करा दो। तो माँ ने बोला कि मैं हम मतलब मनप्रीत से भी अच्छा लड़का मिल जाएगा, बहुत अच्छा मिलेगा, सब कुछ बहुत समझाने की कोशिश की। मैंने मना कर दिया कि नहीं, या तो मैं यहाँ नहीं रह पाऊँगी अगर फिर मनप्रीत के साथ चली जाऊँगी। ऐसे कह के बहुत समझाती हैं वो अपनी माँ को। माँ भी आखिर करती तो करती क्या, पापा के सामने वो भी हार जाती है। बहन छोटी थी तो वो तो अब कर, वो क्या कर सकती थी, वो तो कुछ नहीं कर सकती थी। अब ये चली जाती है, माँ से कहती है माँ मैं मनप्रीत के यहाँ जा रही हूँ। अब ये चली जाती है वहाँ पे, उसके मनप्रीत के जो फैमिली वाले थे वो तो एक्सेप्ट करने को तैयार थे, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी इससे कि ब्राह्मण है या कि कुछ है, वो अपनी लड़की की खुशी देख रहे थे। अब वो उसको अपना लेते हैं, इनकी कोर्ट मैरिज होती है और वहाँ पे गुरुद्वारे में इनकी जैसे पंजाबियों की शादी होती है वैसे इनका, इनकी भी शादी हो जाती है। अब कुछ दिन तक तो बहुत अच्छा चला, सब कुछ अच्छा था, लेकिन क्या था कि इसकी जो नीतू की जो सासू माँ थी वो तो पंजाबी थी, वो लोग तो पंजाब मतलब अपने धर्म को मानते थे, लेकिन ये जो नीतू है ये तो सेवा करती थी laddu gopal की। अब कुछ दिन तक तो रही अब, लेकिन ये इसका नियम था रोज़ laddu gopal की सेवा करना। अब इसको खालीपन सा लगने लगे क्योंकि मनप्रीत तो जॉब करता था, वो चला जाए, ससुर भी उसके जॉब करते थे, घर में दोनों अकेले रह जाएं। अब जो ये इसकी जो सास थी वो चली जाती थी अपने, कभी गुरुद्वारा चली गई, कभी अपने फ्रेंड के यहाँ चली गई, लेकिन इसको पंजाबियों का कुछ तो ग्रंथ पढ़ना या कि कुछ ऐसा करना तो आता नहीं था। अब ये करती तो करती क्या अकेले घर पे। अब ये एक दिन मनप्रीत से कहती है कि मनप्रीत ऐसा करो कि मेरे लिए laddu gopal ले आओ, मेरा बड़ा मन कर रहा है laddu gopal की सेवा करने का। तो वो कहता है कि ठीक है ले आऊँगा, लेकिन एक बार तुम मम्मी से पूछ लो। अब ये अपनी सासू माँ से पूछती है तो सासू माँ थोड़ी स्ट्रिक्ट स्वभाव की थी, जैसे वहाँ पे उसके पापा की चलती थी वैसे यहाँ पे मनप्रीत के घर पे इसकी माँ की चलती थी, मतलब सासू माँ की, बहुत तेज़ स्वभाव की थी। अब ये पूछती है डरते डरते, तो उसकी जो सासू माँ थी वो मना कर देती हैं, कहती हैं कि नहीं हमारे धर्म में laddu gopal की सेवा नहीं होती, इन्हीं की होती है, जो हम लोग करते हैं वही तुमको करना पड़ेगा, ऐसे कह के साफ मना कर देती हैं।
लेकिन इसका तो बहुत मन था, क्योंकि इनकी माँ हमेशा कहती थी कि कभी भी कोई परेशानी हो, कुछ भी दुख हो, तकलीफ़ हो, हमेशा laddu gopal से बोलो, वो हमेशा हर प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। अब वो laddu gopal से बोलती है, मन ही मन प्रार्थना करती है कि हे laddu gopal, अगर ये मान जाती हैं सासू माँ तो मैं कैसे भी करके इनको मना लूँगी और अब इस घर में laddu gopal को ले आऊँगी, लेकिन एक बार हाँ करवा दो। तो क्या होता है, अब ये laddu gopal की कृपा ही समझो, बहुत दिन तक ये बोलती रहती है, बोलती रहती है अपनी सासू माँ से, किसी भी बहाने laddu gopal की बातें करती रहती है, उनके बारे में बताती है, उनकी कृपा के बारे में बताती हैं, जो जो उनको जैसे कभी कात अनुभूति होती थी नीतू को ये सब बताई। अब बताते बताते उनको भी, उनकी जो सासू माँ है उनको भी लगने लगता है कि चलो ठीक है, अब इसका मन है तो बोल देती हूँ। अब वो कह देती हैं कि चल ठीक है, तेरा मन है तो ले आ, लेकिन ऐसा नहीं कि अगर तू laddu gopal को लाती है, अपने जो, जो भी सेवा करती हो, अगर तुम वो करती हो तो तुम ऐसा नहीं कि तुम हमारे धर्म को नहीं मानोगी, अब तुम हमारे घर में आ गई हो तो हमारे धर्म को मानना पड़ेगा तुमको। तो वो कह देती है कि नीतू कि हाँ ठीक है माँ, मैं मानूंगी, आपके धर्म को भी मानूंगी, लेकिन मैं laddu gopal की भी सेवा करूंगी। तो ऐसे कह के वो कह देती हैं कि ठीक है तो फिर ले आओ, चले जाना मनप्रीत के साथ और ले आना। ऐसे अब ये बहुत खुश हो जाती है नीतू और अपनी सास को गले से लगा लेती है और thank you बोलती है और मन ही मन laddu gopal को धन्यवाद करती है कि बस आपने कर दी कृपा, आपकी कृपा से ही मैंने इनको मना पाई, नहीं तो इतने दिन से कह रही थी, माँ तो मानने को तैयार ही नहीं थी, बिल्कुल साफ मना कर रही थी, लेकिन आपने कुछ ऐसी कृपा की, ऐसा कुछ किया कि वो मान गई। अब मनप्रीत से कहती हैं नीतू, और मनप्रीत तो पहले ही से तैयार था, वो तो जो कहती थी करने को तैयार हो जाता था, कभी आज तक किसी चीज़ के लिए मना किया ही नहीं था। तो अब क्या होता है, जाती हैं मार्केट जाती हैं और मार्केट से बहुत सुंदर से एक laddu gopal को लेके आती हैं और इनकी सेवा करने लगती हैं। बहुत अच्छे से घर परिवार चल रहा था, हंसी खुशी चल रहा था। लेकिन एक दिन क्या होता है कि जो मनप्रीत, इसकी नीतू की जो सास होती है उसकी फ्रेंड आती है और जब फ्रेंड आती है घर में खूब देर तक रहती है, बातचीत होती है, चाय नाश्ता सब कुछ होता है। लेकिन वो जाते जाते एक ऐसी बात बोल के चली जाती है कि ये बात मन नीतू की सास को मतलब दिल में लग जाती है ये बात, और उनको भी लगता है कि हाँ ये बात सही है। वो ये कह के जाती है, जाते जाते कहती हैं कि तुम दूसरे धर्म के होते हुए तुम अपना धर्म उससे क्यों नहीं अपना रही हो और मतलब बोल रही हो, और तुम दूसरे धर्म को क्यों बढ़ावा दे रही हो, ऐसे कुछ करके कि अगर ये laddu gopal हैं तुम तो इनको मानती हो और इनको तो मानती नहीं हो।
मैंने देखा है एक परिवार में भी ऐसे ही हुआ था। क्या हुआ था कि उसने, उसकी बहू भी दूसरे धर्म, हिंदू मतलब ब्राह्मण परिवार, जो भी परिवार से रही हो, और वो भी laddu gopal की सेवा करती थी। और धीरे धीरे क्या की कि ये अपने मतलब जो गुरु साहब हैं इनको मानना ही बंद कर दी और उसके परिवार वाले भी सब कुछ छोड़ के और laddu gopal की सेवा ही करने लगते हैं। उसका पति तो करता ही था साथ में, धीरे धीरे और तू भी ऐसे ही करेगी देख लेना, उसकी सासों से ऐसे बोलते हैं। बोले नहीं मेरी बहू ऐसी नहीं है, वो उसने बोला है कि मैं आपके ही भी धर्म को मानूंगी और अपने laddu gopal की सेवा करूंगी। लेकिन वो कहती है अरे शुरुआत में सब ऐसे ही कहते हैं, बाद में देखना कुछ नहीं मानेगी और धीरे धीरे तुम लोग भी laddu gopal को ही मानने लगोगी और सब कुछ छोड़, गुरुद्वारा जाना सब कुछ जाना सब छोड़ दोगी, ऐसे कहती है। तो उसकी सास को लगता है कि हाँ सही बात, कहीं ऐसा ना हो कि ये भी नीतू भी ऐसी कुछ करे और हम लोग भी ऐसे ना हो कि मनप्रीत तो जो भी नीतू कहती है वही करता है, कहीं ऐसा ना हो कि वो कह दे कि तुम तुमको नहीं मानना है अब अपना धर्म और तुम laddu gopal की सेवा ही करो, तो वो तो जो कहेगी ये वो वही करता है, तो ऐसा ही ऐसे ही होगा। अब उसको इस बात का डर लगने लगता है। अब ये एक दिन नीतू को बुलाती है और कहती है कि नीतू ऐसा करो तुम कि तुम laddu gopal को मंदिर में दे आओ। तो वो सुन के बड़ा आश्चर्य हो जाता है, उसको बड़ा दुख होता है कि मम्मी ऐसा आप क्यों बोल रही हो, मतलब आपके ही कहने पे मैं लेके आई हूँ और आप तो बड़े अच्छे हंसी खुशी आपने बोल दिया था कि हाँ ले आओ, और इतने अच्छे से सेवा भी हो रही थी, किसी को कोई प्रॉब्लम भी नहीं थी, हंसी खुशी सब कुछ चल रहा था, लेकिन अचानक आपके मन में ये बात कैसे आ गई कि आप कह रही हो कि laddu gopal को वहाँ पे मंदिर में दे आओ और मैं तो इतने अच्छे से उनकी सेवा कर रही हूँ, क्यों दे आऊँ माँ, क्या ऐसा हो गया बताइए आप, कुछ तो ऐसी बात हुई है जो कि आपको बुरा लगा, और मैं जाती तो हूँ आपके साथ, जब भी आप बोलती हो गुरुद्वारा जाने के लिए तो मैं आपके साथ चलती हूँ ना, और बात रही है आपके ग्रंथ पढ़ने की, तो ये मैंने पंजाबी कभी पढ़ी ही नहीं है तो मैं कैसे पढ़ सकती हूँ, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगी, मैं मनप्रीत से बोलती हूँ कि मुझे सिखा दे और वो कोशिश भी कर रहा है मुझे सिखाने की, कुछ दिन में मैं ये भी सीख लूँगी, आप बिल्कुल परेशान मत हो, लेकिन क्या बात हुई है आप बताओ तो। फिर वो उनकी सासू माँ बताती हैं कि आज वो फ्रेंड आई थी मेरी, एक दिन वो फ्रेंड आई थी और उसने मुझे ये बताया कि एक फैमिली से वो मिली थी जिसकी बहू भी दूसरे उसमें आती है और वो भी laddu gopal की सेवा करती थी। लास्ट में उसने क्या किया कि पूरे घर वालों को उसने और मना कर दिया, मतलब उसका भी हस्बैंड उसके साथ चलता था, हर बात मानता था, और मुझे भी इस बात का डर है कि कहीं तो भी मनप्रीत को ऐसे बोल के ऐसा ना हो कि वो गुरुद्वारा और अपने गुरु साहब को मानना बंद कर दे और कहीं तेरे ही laddu gopal और तुम्हारे ही भगवान को ना मानने लगे, और मुझे इस बात का डर है, इसलिए मैं कह रही हूँ कि तू laddu gopal को मंदिर में दे आ। तो वो समझाती है, बहुत समझाती है नीतू कि माँ ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको लगता है कि मैं ऐसा कुछ करूँगी, मैं हर धर्म को मैं मानती हूँ और <coughs> ऐसा नहीं है कि अगर laddu gopal की अगर आप सेवा करेंगी तो कुछ हो जाए, कुछ भी ऐसा नहीं होगा। और मैं भी तो करती हूँ, आपके गुरुद्वारा जाके वहाँ पे जाती हूँ, सब कुछ करती हूँ, मैं कभी ऐसा नहीं करूँगी, आप इस बात से निष्फिक्र रहो। लेकिन उनकी जो सासू माँ है उसके मन में ये बात बैठ गई थी कि नहीं, कभी ना कभी तो ऐसा होगा कि ये मेरा जो बेटा है वो अपने धर्म को मानना बंद कर देगा और इसके उसमें चलने लगेगा। इस बात को मतलब ये बात उसके मन में चलती रहती है, घूमती रहती है। वो कुछ भी समझा ले नीतू, लेकिन वो समझने को तैयार ही नहीं थी। अब क्या होता है कि कुछ दिन के बाद इनका एक त्यौहार आता है, लोहड़ी जो होता है संक्रांति के, मतलब ये जो चल रहा है ये आता है। और ये क्या करती हैं इसकी सासू माँ कि इतने दिन से इसको कह रही हूँ, ये तो मान नहीं रही है, मंदिर में रख नहीं रही है laddu gopal, तो मैं कुछ ऐसा करती हूँ कि ना रहेंगे laddu gopal, ना ये सेवा करेगी और ना मुझे इस बात का टेंशन होगा कि ये आ, मतलब मेरे मनप्रीत को भी ऐसा कुछ कर सकती है या मैं, हम लोग ऐसा कुछ कर सकते हैं। ये मन में मतलब आ, ये जो सोच थी ना, एक अंकुर जो इनके मन में गलत फूटा ना, उसी से ये सारे विकार जो हैं इनके आने लगे मन में। अब क्या करती हैं, इतनी खतरनाक चाल चलती हैं कि जिसके बारे में कभी सोची भी नहीं थी नीतू कि ऐसे भी माँ कर सकती है। अब ये जाती हैं लोहड़ी में, जो त्योहार होता है इनका, इनका बहुत सारे फ्रेंड लोग आते हैं, बहुत अच्छे से इनकी कॉलोनी में लोहड़ी का पर्व मनाया जाता है और ये भी जाती हैं। अब ये क्या करती हैं कि इसके जो नीतू के laddu gopal थे ये इसको ले लेती हैं चुपके से, नीतू से बताते नहीं हैं, और ले आती हैं और उसी जो आग जलती रहती है उसी के पास ये रख के आ जाती हैं। बस जो भी इनका पूजा पाठ लोहड़ी का होता है वो सब करके। अब रात में तो ये देखी नहीं थी नीतू, सुबह जब उठती है, इसकी आदत थी कि सुबह उठ के सबसे पहले ये अपने laddu gopal को प्रणाम करती थी, फिर ही ये दिन की शुरुआत करती थी। अब जब सुबह उठती है ये और इसको laddu gopal नहीं मिलते तो ये बहुत परेशान हो जाती है कि हे भगवान, मेरे laddu gopal कहाँ गए। अब इसके मन में तो तुरंत ये बात आ जाती है, क्योंकि इतने दिन से चल ही रहा था कि मम्मी कह ही रही थी कि तू अपने laddu gopal को मंदिर में रखा। अब वो तुरंत अपनी माँ के पास जाती है, सासू माँ के पास जाती है और कहती है कि माँ, आपने laddu gopal को कहीं रखा है क्या, कहीं मंदिर में दे आई हो क्या? क्योंकि उसको यही था कि ये ज़रूर मंदिर अंदिर में दे आई होंगी या कि, कि किसी मंदिर किसी और को दे दी होंगी। ये तो कभी सोची भी नहीं थी कि इतना गलत भी कर सकती है। अब वो पूछती है, बहुत रोती है कि प्लीज़ माँ आप बता दो, मैं, मेरा वो बच्चा जैसे है, मैं उसको बच्चे के रूप में आ, मतलब सेवा करती हूँ, उस भाव से सेवा करती हूँ और आप बता दो मैं अपने laddu gopal के बिना नहीं रह पाऊँगी माँ, मैं मतलब मैं बता नहीं सकती कि वो क्या है मेरे लिए। ऐसे कह के बहुत रोती है, गिड़गिड़ाती है बहुत ज़्यादा। इतने में मनप्रीत आ जाता है और उसको रोते हुए देख के वो भी बड़ा वो हो जाते हैं कि क्या हो गया, वो सोचता है कुछ हो गया क्या। फिर वो नीतू रोते हुए बताती है कि माँ पता नहीं laddu gopal को कहाँ रख के आ गई हैं, किसी के कहने पे कोई आंटी आई हुई थी जो कि इनके मन में ये वहम भर गई हैं कि मैं तुम लोगों को सबको मैं मतलब मनाने मतलब तुम लोगों को अपना धर्म नहीं अपनाने दूंगी और कुछ दिन के बाद मैं laddu gopal की सेवा में लगा लूँगी, जो कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने कभी ऐसा कभी नहीं किया है। तो मनप्रीत भी बहुत समझाता है कि माँ ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं हूँ ना, आप क्यों ऐसा सोचती हो कि मैं ए, अपना धर्म नहीं मानूंगा, मैं कभी गुरुद्वारा नहीं जाऊंगा, मैं सेवा नहीं करूँगा, ऐसा क्यों वो करती हूँ, मैं सब कुछ वो करूँगा। और नीतू ऐसी नहीं है माँ, बहुत समझाता है। तब वो माँ कहती है, जब बहुत मनप्रीत समझाता है, बहुत प्यार से समझाता है कि माँ आप इस बात से बिल्कुल निष्फिक्र रहो, आप इतने दिनों में नीतू को समझ नहीं पाई हो, होगा कोई कोई किया होगा ऐसा, लेकिन नीतू ऐसी नहीं है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और मैं वादा करता हूँ कि मैं कभी ऐसा नहीं होने दूंगा, अगर नीतू कहेगी भी तब भी मैं ऐसे कभी नहीं होने दूंगा। इस बात से उसकी जो सासू माँ हैं थोड़ी सा वो भी वो हो जाती हैं, अपने बेटे की उसमें आ जाती हैं और फिर वो कहती हैं कि बेटा मैं इसकी laddu gopal को नहीं, पहले वो कहती हैं कि चल वादा कर मेरे से कि कभी तू बदलेगा नहीं, तू जैसा है वैसे ही रहेगा। फिर वो वादा करता है अपनी माँ से कि माँ मैं जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा, ये वचन देता हूँ आपको, और नीतू जैसी है वैसी ही रहेगी, कभी नहीं बदलेगी, मैं ये वादा करता हूँ आपसे। और ऐसे जब वो कहते हैं तब वो बहुत दुखी हो जाती है बेटा, फिर रोने लगती है, बल्कि सासू माँ भी कहती है कि मैं उसके कहने पे आ गई, मुझे डर है कि कहीं मेरा बेटा भी ना अपने धर्म को छोड़ दे, इस वजह से मैं इसके laddu gopal को जहाँ वो लोढ़ी आग जल रही थी वहीं पे मैं रख के आ गई। अब जब ये सुनती है कि आग के पास रखाई तो ये बहुत दुखी हो जाती है और दौड़ के जाती है अपने laddu gopal को वहाँ से उठाती है, उसके हल्के हल्के उनके जो कपड़े होते हैं
वो जल गए थे। ये देख के वो बड़ी दुखी हो जाती है कि मेरा laddu gopal जल गया होगा, इतनी
रात भर मतलब इतनी आग के ताप में था, इतना गरम लगा होगा, कितना जला होगा laddu gopal, ये सोच सोच के इतना रोती है, इतना गले से लगाती है उनको, तुरंत आके अच्छे से उनको साफ़ करती है, उनको गर्म कपड़े पहनाती है और है तो उनको बिठालती है अपनी गोदी में और पूरी रात गोदी में लिए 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 उसकी ऐसे रोते हुए निकलती है। ये देख के उसकी सासू माँ का भी दिल पसीज जाता है, पिघल जाता है और वो मतलब इस बात का उसको एहसास होता है उनको कि ये गलत किया था। वो उससे सॉरी बोलती हैं और कहती हैं कि नीतू मुझे माफ़ कर दे, मैं इसके कहने पे आ गई बेटा, और है तो अब ऐसे कुछ भी ऐसी गलती नहीं होगी और तू भी अपने laddu gopal की सेवा कर। और जो मनप्रीत था वो भी बहुत समझाता है कि माँ देख आज कितना दुखी है नीतू, और वो अपने laddu gopal को एक बेटे के रूप में, एक पुत्र के रूप में मानती है। बहुत दिल से उसका रिश्ता है, कोई दिखावा वाला नहीं है। और फिर बाद में उनकी सासू माँ भी इस बात को समझ जाती हैं और बहुत अच्छे से घर में हिल मिल के दोनों का रिश्ता अच्छे से हो जाता है, प्यार से रहने लगती हैं। और उसके नीतू के कुछ सालों के बाद बच्चे होते हैं जो कि ट्विन्स होते हैं और आज वो बच्चे अच्छे बड़े-बड़े हो गए हैं, मतलब कुछ बड़े हो गए हैं। बहुत साल हो गए इसकी शादी के, आठ दस साल के इसके बच्चे हैं। तो आज भी इनका जो रिश्ता है बहुत अच्छा है, दोनों अपने अपने धर्म को बहुत अच्छे से मान रही हैं, एक दूसरे के धर्म का सम्मान कर रही हैं। तो नीतू कहती है सब जो है laddu gopal की कृपा की वजह से है। तो ऐसी थी ये सत्य घटना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।